नेचुरल गैस की बढ़ी हुई कीमतों की मार यूरोप की जनता पर ना पड़े, इसके लिए यूरोपियन यूनियन ने नेचुरल गैस के भाव पर कैपिंग का प्रस्ताव दिया है। प्रस्ताव के मुताबिक यूरोपियन यूनियन में नेचुरल गैस की कीमतें दो सौ बहत्तर डॉलर प्रति मेगावाट आवर होंगी। रूस-यूक्रेन युद्ध की वजह से दुनिया भर में नेचुरल गैस की कीमतें बढ़ी हुई हैं और यूरोप में ठंड का मौसम शुरू होने की वजह से मांग अधिक रहने का अनुमान है। ऐसे में बढ़ी हुई कीमतों की मार जनता पर ना पड़े, इसके लिए प्राइस कैपिंग का प्रस्ताव लागू किया गया है। सर, ये कैपिंग लागू हो पाएगी यूरोपियन यूनियन के देश में?
यूरोप के देशों ने पिछले करीब करीब 20 दिन से काफ़ी गहमा गहमी के साथ इस पर बहस की ब्रसेल्स में, और उसमें यूरोप के देश काफ़ी विभाजित दिखाई दिए उस बैठक में। कुछ देशों का मानना था कि कैपिंग लगाई जानी चाहिए। कैपिंग का मतलब यह है कि अधिकतम गैस की कीमत बाजार में कितनी हो सकती है, 242 डॉलर का, का जो रेट तय किया गया है, है पर गीगावाट आवर के हिसाब से ये अधिकतम कीमत कितनी हो सकती है। इस पर जर्मनी और जैसे बड़े देश जो अपने यहाँ बिजली के बिलों पर सब्सिडी दे पा रहे हैं, उन्होंने शायद इसको सहमति जाहिर की, पर जो काफ़ी छोटे देश हैं जिनके पास फिनांसेस उतने मजबूत नहीं हैं, वो इससे पूरी तरह सहमत नहीं दिखाई दिए थे। यह भी माना जा रहा है कि कंपनियों की तरफ से बड़ा दबाव है। दूसरी एक और चीज़ जिस बात की चिंता पूरे यूरोप में है इस कैपिंग के बाद इसके लागू ना हो पाने को लेकर, यूरोप के एनर्जी एक्सचेंज ने इस बात की चेतावनी दी है कि ये कैपिंग अगर आ गई, और ये एक ये पहली बार ऐसा हो रहा है जब यूरोप का बाजार गैस के प्राइस में सरकारें सीधे इंटरवीन कर रही हैं, मार्केट के भीतर सीधे इंटरवीन कर रही हैं और निर्धारित कर रही हैं कि अगर एक सीमा से अधिक गैस की कीमतें ऊपर गईं तो फिर उसके बाद कंपनियों के पर यह शर्त होगी कि वो गैस इसी कीमत पर सरकारों को या बिजली घरों को बेचें।
कर रहे हैं,
इसका एक खतरा वहाँ महसूस किया जा रहा है कि अगर ये हुआ तो जो सप्लाई होने वाली गैस है यूरोप को, वो गैस वापस एशिया के बाज़ारों की तरफ जा सकती है। हमें ध्यान रखना होगा कि यूरोप के पास गैस की बड़ी सप्लाई रशिया से आती थी जो बंद हो चुकी है, पाइपलाइंस बंद हो चुकी हैं। गैसप्राम ने कल भी कहा है कि वो यूक्रेन के जरिए भी जो थोड़ी बहुत गैस जा रही है उसे भी बंद कर सकता है। तो यूरोप के देश इस समय किसी भी कीमत पर गैस खरीद रहे हैं, दुनिया के कहीं भी बाज़ारों से किसी भी कीमत पर गैस खरीद रहे हैं, एलएनजी के टर्मिनल बना रहे हैं, फ्लोटिंग एलएनजी टर्मिनल स्थापित कर रहे हैं। एलएनजी कंटेनर्स की डिमांड पूरी दुनिया में ज़्यादा है और वो गैस किसी भी कीमत पर खरीद कर सर्दियों की तैयारी में और बाकी तैयारी में अपने स्टॉक्स में में पहुंचाई जा रही है, रखी जा रही है। और जब तक यूरोप के पास कोई स्थायी व्यवस्था नहीं होती गैस की आपूर्ति की, उसे दुनिया के बाजार से, खुले बाजार से कई बार तो स्पॉट प्राइस के ऊपर गैस खरीद कर रखनी पड़ेगी। डर ये माना जा रहा है कि अगर ये कैपिंग आ गई तो कंपनियां फिर गैस आपूर्ति में रुक जाएंगी या कंपनियां गैस आपूर्ति से बचेंगी, गैस आपूर्ति से इनकार करेंगी, फिर जिसका असर यूरोप में बैकफायर करेगा और यूरोप के लिए, यूरोप में फिर ये फैसला भारी पड़ेगा।
रुक जाएंगे,
और इसलिए ये जो पॉलिसी आई है, ये पॉलिसी इस तरह से लागू करने की कोशिश की जाएगी, ऐसा संकेत मिल रहा है कि ये बाध्य ना की जाए, दुनिया के देश अपने अपने तरह से इस पर फैसला करें। लेकिन कैपिंग आ जाने से बाजार में एक प्राइस का नया बेंचमार्क आकर खड़ा जरूर हो गया है।
खड़ा हो जाएगा, बिल्कुल।